नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत सरकार की एक यही नई योजना जिसका नाम है CBDT यानी कि central bank digital currency. अब दोस्तों ये योजना क्या है? इस योजना के तहत सरकार का जो मकसद है दोस्तों वो भारत में नोटों का जो चलन है उसको बंद करना है, साथ ही साथ जो ब्लैक money है उसको भी कंट्रोल करना है कि ब्लैक money दोस्तों आने वाले समय में भारत से बाहर हो जाए। साथ ही साथ जो CBDT योजना है दोस्तों उसका शुभारंभ हो गया है। अभी आप देखेंगे कि चार बैंकों में दोस्तों ये योजना लागू कर दी गई है और आने वाले समय में बैंकों में दोस्तों अब आपको हो सकता है कि पैसे देखने को ना मिले। ये कब से लागू होगा? तो ये 2022-23 का जो फाइनेंशियल ईयर है उसमें स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि एक डेढ़ साल इसमें लगने वाला है। साथ साथ दोस्तों central bank digital currency को लागू करने के लिए जो चार बैंक नामित किए गए हैं उनमें से दोस्तों चार बैंक हैं जो कि State Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank और बैंक ऑफ बड़ौदा, ये चार बैंक हैं जिनको ये जिम्मा दिया गया है। अब दोस्तों ये काम आखिर क्यों किया गया है, इसका मकसद क्या है, ये हम देखेंगे। अभी आप देख सकते हो दोस्तों आपके सामने है कि क्रिप्टो currency से अलग होगा आरबीआई का डिजिटल रुपया, और डिजिटल रुपया दोस्तों ये लॉन्च होने वाला है कुछ ही समय के अंदर। आप देखेंगे कि आपको डिजिटल रुपया ही देखने को मिलेगा। अब ऐसा क्यों है, भारत ऐसा क्यों चाहता है, भारत सरकार ऐसा क्यों चाहती है? तो दोस्तों जो currency है, जो नोट की छपाई है, उसमें भारत सरकार हर एक साल में पाँच हजार करोड़ रुपए खर्च करती है। यानी कि पाँच हजार करोड़ रुपए का खर्च करने के बावजूद भारत के अंदर जो ब्लैक money है वो कंट्रोल नहीं हो पा रही है, क्योंकि आपको पता है इसमें जो इंक यूज होती है, जो पेपर यूज होता है दोस्तों, वो भी हमें बाहर से मंगाना पड़ता है। स्विट्जरलैंड जैसे देशों से इंक और पेपर यूज किया जाता है, वहां से मंगाया जाता है, इंपोर्ट किया जाता है। उसके बाद हमारे देश के अंदर जो प्रेस है वहां पर नोटों की छपाई होती है। उस नोट को छापने के बाद वो जो नोट है दोस्तों फिर बैंकों में आता है, उसके बाद मार्केट में उतारा जाता है। अब इसका जो खर्च है टोटल मिलाकर लगभग 5000 करोड़ के आसपास है, जो कि सालाना खर्च होता है। अब यहीं पर दोस्तों आरबीआई ने एक जानकारी दी है भारत सरकार को कि भारत के अंदर जो पाँच, जो 2000 रुपए के नोट थे वो जो है बैंकों में वापस नहीं आए, यानी कि सरकार ने जो नोट लॉन्च किए थे 2000 के, वो जो है लोगों ने अपने घर में ही रख लिए। जो नोट छापे थे वो वापस बैंकों में नहीं आ पाए हैं। और ये जैसे ही खबर सुनी सरकार ने तो सरकार की हालत खराब हो गई। अब सरकार, क्योंकि आपको पता है इससे पहले नोटबंदी हो चुकी है, उस समय नोटबंदी सिर्फ इसलिए की गई थी ताकि जो ब्लैक money है लोगों के घरों में वो बैंकों में आ सके। पर दोस्तों कुछ समय तक जो है ऐसा लगा कि शायद ब्लैक money पर कंट्रोल हो पाएगा, पर कंट्रोल नहीं हो पाया और धीरे धीरे जो 2000 के और 500 के नोट थे दोस्तों वो भी ब्लैक money के रूप में जो है लोगों के घर में इकट्ठा होने लगे। इसका पता तब चला, अभी आपको पता है कि पिछले कुछ समय में जब कई जगह जो है सीबीआई के छापे पड़े, पश्चिम बंगाल जैसी जगह में पड़े, तो वहां पर पता चला कि हजारों करोड़ रुपए जो है दो दो हजार के जो बंडल हैं लोगों के घर में छिपे हुए हैं। तो उसी को देखते हुए भारत सरकार ने एक डिसीजन लिया है कि हम जो है अब digital currency जो है भारत में लॉन्च करेंगे और हो सकता है आने वाले समय में कहीं पर भी आपको जो कागज का नोट है या जो कॉइन है वो आपको देखने को ना मिले, यानी कि ऐसा पैसा जो कि मार्केट में चलन में है 100, 200, 500 रुपए के नोट, वो नोट जल्द ही बंद हो जाएंगे। यानी कि भारत सरकार अब जो है नई currency छापने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम digital currency की बात करेंगे दोस्तों, तो digital currency दो टाइप से जो है भारत में लॉन्च होने वाली है। अभी आप देख सकते हो, आपको सामने ये जो आर्टिकल भी है, यहाँ पर देखेंगे कि डिजिटल रूप की अच्छी और बुरी बातें, यानी कि इस digital currency में दोनों ही बातें हैं, अच्छी और बुरी। और यही बातें दोस्तों आपको किसी भी money में देखने को मिलती हैं। अगर हम कागज़ की बात करेंगे तो उसमें नकली नोट बनाया जाता है, वहीं digital currency की बात करेंगे तो इसके ट्रांजैक्शन में, इसकी देख रख रखाव में, यानी कि रख रखाव, क्योंकि ये तो सब इंटरनेट के माध्यम से ही होने वाला है, तो इस पर काफ़ी ज़्यादा जो है निगरानी देखने वाली है कि निगरानी बनेगी। ये जो currency है अभी आपको पता है, जो कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, उन्होंने कहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है जल्द ही भारत के अंदर 2022-23 के अंदर digital currency जो है लॉन्च करेगा और यह भारत सरकार की आधिकारिक digital currency होगी। यानी कि अभी तक आपने जो digital currency देखी है, जैसे क्रिप्टो currency वगैरह होती हैं, वो भी इसी तरीके की होती हैं, पर क्रिप्टो currency से ये अलग है। देखिए क्रिप्टो currency जो है वो किसी भारत सरकार, किसी देश के सरकार के द्वारा जारी नहीं की जाती है और ये जो currency है ये भारत सरकार की तरफ से जारी की जाएगी। यानी कि इस currency के ऊपर भी सेम कंडीशन होगी, जैसे अगर आप किसी कागज के नोट को लेते हैं, पैसा लेते हैं, तो उस पर लिखा होता है कि ये जो नोट आप ले रहे हैं ये भारत सरकार के जो है वचन देता है कि इसकी इतनी वैल्यू है, वही digital currency भी वैसी होगी। अगर digital currency है तो वो भी उतने ही मायने रखेगी। अब digital currency दोस्तों आप इसको छू नहीं सकते हैं, ये जो बैलेंस है आपके बैंक टू बैंक ट्रांसफर होगा, आपके अकाउंट में ट्रांसफर होगा, सिर्फ आपको बैलेंस ही ट्रांसफर किया जाएगा। आप इस पैसे को देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, तो ये डिजिटल रूप में होगा। अब दोस्तों इसके दो वर्जन जो है यहाँ पर लॉन्च करने की तैयारी है, एक होगा रिटेल और दूसरा होगा होलसेल। जो रिटेल और होलसेल होगा दोस्तों, तो जो रिटेल होगा उसको हम और आप यूज करेंगे, यानी कि छोटी मोटी ट्रांजैक्शन करने के लिए जो पब्लिक में यूज होगा, तो रिटेल डिजिटल रुपया है उसको हम और आप यूज करेंगे। और जो होलसेल होगा दोस्तों वो बैंकों के अंदर यूज होने वाला है, यानी कि मानकर चलिए कि एक बैंक है, जैसे कि अभी आपको पता है कि बैंक अगर कर्ज लेता है तो किससे लेता है, वो आरबीआई से कर्ज लेता है। तो होलसेल जो होगा वो आरबीआई जो बैंकों को लोन देगा वो होलसेल के रूप में देगा, और यह एक बैंक से दूसरे बैंक में जो money ट्रांसफर की जाएगी डिजिटल रूप में वो होलसेल रूप में होगी। और अगर हम बात करेंगे यहाँ पर रिटेल की, तो अगर कोई व्यक्ति, कोई संस्था, कोई पर्सन अगर ट्रांजैक्शन करता है वो तो रिटेल में आएगा। अभी बात करेंगे दोस्तों, तो जैसे कि मैंने आपको बताया चार बैंकों ने बैंकों को जो है ये काम सौंपा गया है। बात करेंगे State Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank of India और बैंक ऑफ बड़ौदा। ये चार बैंक है जहां पर digital currency सबसे पहले लॉन्च की जाएगी। अभी इनको जिम्मा सौंपा गया है और इनको पायलट प्रोजेक्ट के तहत दोस्तों ये जो है काम दिया गया। अब दोस्तों बात करेंगे पायलट प्रोजेक्ट की, तो पायलट प्रोजेक्ट उसको कहते हैं कि इन चार बैंकों को ये काम सौंपा गया है।
ये एक एरिया के अंदर सबसे पहले digital currency लोगों को देने की शुरुआत करेंगे। यानी कि ये digital currency काम कैसे करेगी, मानकर चलिए जैसे अभी आप पेटीएम यूज करते हैं, अभी आप गूगल पे यूज करते हैं, फ़ोन पे यूज करते हैं, तो सिर्फ आप मोबाइल के माध्यम से अपनी ट्रांजैक्शन कर देते हैं, किसी को भी आप पैसे भेज देते हैं, किसी से पैसे मंगा लेते हैं। तो सेम काम यही होने वाला है। इसमें होगा क्या कि मानकर चलिए कि आपका बैंक अकाउंट है, ये बैंक कहेंगे कि हम आपको कैश नहीं दे रहे हैं, पर आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें आपका बैलेंस ट्रांसफर कर देते हैं। यानी कि सिर्फ आपको बैलेंस देखने को मिलेगा, आपका जो वॉलेट होगा, आपका जो बैंक अकाउंट होगा, उसमें आपको बैलेंस देखने को मिलेगा। आप बैंक से उस पैसे को निकाल नहीं सकते हैं। आप ऑनलाइन कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जैसे कि अभी आप फ़ोन पे मोबाइल से करते हैं, तो ऐसे ही ट्रांजैक्शन आप कर पाएंगे। तो आने वाले समय में दोस्तों भारत सरकार का जो लक्ष्य है वो जो currency है, जो मुद्रा है, उसको धीरे धीरे बाजार से बाहर करना है और डिजिटल रूप में इसको लाना है। 500 के नोट, आप समझ रहे हो, अस्सी हजार पाँच सौ के नोट जाली पकड़े गए हैं, ऐसा आरबीआई का मानना है 2022 में। तो आप समझ सकते हो अस्सी हजार संख्या है पाँच पाँच सौ नोटों की, इतना पाँच सौ रुपये का जो नोट है वो बैंकों के माध्यम से पकड़ा गया है जो कि जाली है। अब अगर digital currency आएगी तो आपको पता है वहां पर बैलेंस टू बैलेंस ही आपका जो है ट्रांसफर होने वाला है। तो जब नोट आएंगे नहीं तो ब्लैक money दोस्तों बाहर हो जाएगी, क्योंकि अभी तक उतने अच्छे तरीके से जो है सरकार यहाँ पर कंट्रोल नहीं कर पाई है। तो ब्लैक money बाहर हो जाएगी और ये जो डिजिटल रूप में आएंगे, साथ ही साथ ब्लैक money जो अभी तक आपने देखा है कि घरों में छिपा के रखते हैं, तो अगर digital currency आएगी तो आप इसे घर में नहीं रख सकते हैं, क्योंकि एक बैलेंस है और ये डिजिटल रूप में आपके मोबाइल वॉलेट में देखने को मिलेगा, आपके बैंक अकाउंट में देखने को मिलेगा, तो आप इसको कैश नहीं कर सकते हैं, आपको पैसा नहीं मिलने वाला है। तो ये जो है ब्लैक money के रूप में भी यूज नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर आप किसी बैंक में जाते हैं तो आप मानकर चलिए कि बैंक में जाएंगे तभी आप पैसा जमा करेंगे, तो उसके बाद ही ये जो बैलेंस है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होगा। अब ब्लैक money दोस्तों जो कि आपके घर में है, अगर आप उसको लेकर जाते हैं बैंक में तो वो व्हाइट हो जाएगी। कैसे? देखिए ब्लैक money आखिर होता क्या है। भारत सरकार जो पैसे जारी करती है, अगर उस पैसे को आप चोरी छिपके छिपा कर अगर आप रख लेते हैं, कहीं अपने घर में रख लें, कहीं पर भी रख लें, और दोबारा से वो पैसा जो है मार्केट में नहीं आता है तो वो ब्लैक money कहलाता है। ऐसा पैसा जो भारत सरकार के बैंक में जाता है, भारत के बैंकों में जाता है, भारत को उससे टैक्स मिलता है, वो वाइट हो जाता है। जिस पैसे को आप चोरी से छिपाकर अपने घर में रख लेते हैं वो ब्लैक money कहलाया जाता है। बस आप सरल भाषा में ये समझिएगा। दोस्तों 2021-22 की बात करेंगे तो 3000 लाख करोड़ रुपए की जो है ट्रांजैक्शन मोबाइल के थ्रू की गई है। 2021-22 में दो तीन हजार लाख करोड़ ट्रांजैक्शन, आप समझ रहे हो, इसमें ऐसे ट्रांजैक्शन भी होंगी जो पाँच सौ रुपए की है, एक हजार की है, पाँच लाख की है, दस लाख की है। तो इतनी जो ट्रांजैक्शन है दोस्तों वो मोबाइल के द्वारा की गई है, यानी कि यूपीआई के माध्यम से की गई है।
आप ये भी कह सकते हैं कि फ़ोन पे, गूगल पे इस माध्यम से या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से की गई है। तो भारत सरकार को पता चल चुका है कि दुनिया में यूपीआई के माध्यम से सबसे ज़्यादा जो ट्रांजैक्शन होती हैं वो भारत के अंदर होती हैं। तो ऐसे में अगर भारत में डिजिटल currency को हम लागू करेंगे तो इसके सक्सेस होने के चांस जो जो ज़्यादा हैं और बेहतर तरीके से सक्सेस हो पाएगी। तो यही बात है, इसी को देखते हुए भारत में जो है डिजिटल currency लॉन्च की जा रही है। वहीं दोस्तों भारत में अभी आपको पता है कि सत्तर से अस्सी जो करोड़ लोग हैं उसके पास जो है मोबाइल है। तो ऐसे में ये जो है डिजिटल currency अच्छे से काम भी कर पाएगी। 130 करोड़ जनसंख्या में अगर मानते हैं 80-90 करोड़ जनसंख्या है ऐसी जिनके पास फ़ोन है और डिजिटल currency अगर लागू होगी तो जो बाकी बचे हुए लोग हैं उनके पास भी मोबाइल हो जाएंगे, क्योंकि मोबाइल की आवश्यकता आपको आने वाले समय में ज़्यादा ही पड़ने वाली है। तो पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो चार बैंकों को दिया गया है, जिसके मैंने आपको बताया State Bank of India, Punjab National Bank, PNB bank और बैंक ऑफ बड़ौदा। तो जल्द ही दोस्तों अब आपको भारत के अंदर डिजिटल currency देखने को मिलेगी और भारत सरकार की पूरी यहाँ पर जो है कोशिश है कि डिजिटल currency को जल्द से जल्द लॉन्च किया जाए और आपको जो आप हार्ड कॉपी लेते हैं पैसों की, यानी कि जो नोट देखते हैं सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये का, वो नोट जो है बाजार से आने वाले समय में हो सकता है ये चलन से बाहर हो जाए। इसमें समय लगेगा, धीरे धीरे हर कोई जो है डिजिटल currency को अपनाने में थोड़ा सा आ, मुश्किल दिक्कत दे सकता है, क्योंकि अगर आप कहीं बाहर जाते हैं, सब्जी खरीदते हैं या कुछ लेते हैं तो वहाँ पर आपको कैश की जरूरत पड़ती है। पर जैसे ही धीरे धीरे एक साल, दो साल, चार साल के अंदर डिजिटल currency आ जाएगी तो उसके बाद आप देखेंगे कि जो नोटों का चलन है वो धीरे धीरे बंद हो जाएगा और ये एक तरीके से दोस्तों सिक्योर भी हो जाएगा। वो भारत सरकार को यहाँ पर ये देखना पड़ेगा कि डिजिटल currency लॉन्च करने के बाद इसके जो देखभाल है, गलत ट्रांजैक्शन ना हो और किसी के गलत नाम पर जो है पैसे ट्रांसफर ना हो जाए, इस पर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है ध्यान देने की बात है। तो दोस्तों आने वाले समय में डिजिटल currency किस तरीके से काम करेगी 2022-23 के अंदर आप ये देख पाएंगे, जो कि भारत सरकार का सपना है। तो इस पर आपके क्या विचार हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।